कि नमस्क건 दोस्तों में हूं अम्दे में स्रा कैसे हैं आप सभी आप सबी का स्वालगत है इसuktईइ येश में मैं सब्सक्राइब बहुत अच्छे होंगे बहुत बहुत अच्छे से बढ़ाई कर रहे होंगे, और आपका लौकड़ाउन भी बहुत अच्छे से जा रहा होगा, और आपका लौकड़ाउन के नेमौ का आप सभी पाइलन कर रहे होंगे丁 прилож quality के most expected question जो कि आप देख सकते हैं प्रिलेंस एक्जामिनेशन में ठीक है प्रिलेंस में ये question आपको देखने को मिल सकता है तो हम इसको कवर कैसे करेंगे इसके sources क्या क्या है इन सभी चीजों के बारे में थोड़ा से जरूरी है जमना तो से पहले न हम इसको कवर करेंगे एक नए स्टाइल में अधर ट्रेंड देखेंगे ट्रेंड कैसे देखेंगे for example UPSC mostly question पूस्ता कहां से यह नहीं कि एक के दुख के question पचास सल पहले पूश लिया तो अब हम पूरा पचास सल के current face रटने लग जाए तो वह तो पॉसिबल है नहीं देखो ना इतना time होता है ना इतना आप लोग कर सकते हैं ठीक है कर तो सकते ह किसी कुछ challenge नहीं कर सकते लेकिन फिर वह exception क्यास हुजाएगा कुछ ऐसा करते हैं जिसमें हमारे most of the question जो है मतलब around selection जिससे हमारा हो जाए उतने question हम लोग कर ले इसके अलामा मतलब एक मतलब अपने साथ मा positive point मतलब बन जाए selection होने का तो mostly जहां तक मैंने analyze किया है वो D-2 अब D-2 क्या उसके बारे में जानेंगे for example जैसे आप IAS CSE UPSC CSE 2020 आप देना चाहते हैं इसमें minus 2 कर दीजिए 2018-19-20 इतने year के question जो है mostly UPSC पूछता है बट यह guarantee नहीं कि 2018 बोला है तो 18 ही पूछेगा वो आपसे 19 भी पूछ सकता है 70 भी पूछ सकता है 17 भी पूछ सकता है 16 भी पूछ सकता है को guarantee नहीं है बट mostly अभी तक जैसा trend देखा गया है वो D-2 जो है cover up करने की कोशिस करता है UPSC for example जैसे कोई भी अभी कोई बहुत ज्यादा मतलब controversial topic है या कुछ भी है मानलो इस यह बहुत controversial आपका CA NRC तो इस साल ना बात पूछ लेगा लेकिन ऐसा नहीं है कि वो पूछे गई नहीं है यह for example अभी बहुत सारी मतलब कह सकते हैं हमारे government of India अभी जो सेंटर में है उन्होंने बहुत सारी ऐसे नीतिया दी है बहुत सारी चीजे बता है मतलब इसके लावा हम इसमें cover up करने करेंगे subject wise questions अभी जैसे हम लोगोंने quality लिया है ना इंडियन quality ऐसे हम बाकी subjects भी cover up करने की courses करेंगे और यह question कैसे होंगे year wise for example अब हम एक साथ दो जाब 18 19 20 तो नहीं करेंगे हम सबसे पहलेंदा चलेंगे 20 ताकि थोड़ा साथ को knowledge भी हो और आपकी knowledge भी boost हो और आपका confidence भी build up हो इसके बाद हम question करेंगे 2019 का इसके बाद 2018 का जैसी हमारा पतला complete हो जाएगा इसके बाद हम subject change कर देंगे इसके बाद quality के बाद हम लोग मेभी economics लेंगे history लेंगे geography लेंगे यह चार सब्जेक तो cover up करने की कोसिस करेंगे ही करेंगे चाहे कुछ भी हो जाए क्यों क्योंकि इससे आपके 70-80% selection की chances बढ़ जाते हैं तो हम कौन को सब्जेक यहां पर cover करेंगे quality economy history and geography ठीक है यह सारे subject हम लोग यहां से cover up करने की कोसिस करेंगे ठीक है और question कोई limit नहीं है कि हम पांच जाए करा देंगे ऐसा कोई thumbnail नहीं बना रहा हो कि 5000 करा देंगे 10,000 करा देंगे जितने question होंगे सारे cover up करने के courses करेंगे जो भी हमें लगता है UPSC पूछ सकता है कोई मतलब हमाई तरफ से specified नहीं है कि सिर्फ इतने question करेंगे या इतनी जादे question दिखाने के लिए डाल दो भी 10,000 कराने है लेकिन वह question कितने मतलब valid point है कितने मतलब आने के chances है वह भी important होता वैसे नहीं कि हाँ पर अमाउंट बढ़ा दो और वह किसी useless question और टुच्छे ब्रगार के civil services में मतलब MP हो गया, UP हो गया, उत्राखंड हो गया, ठीक है, इन PCS यह राजस्थान का हो गया, इन PCS का ना, मतलब in PCS के exam भी दो तो भावे भी आपको bandit फिर मिले, अब कुछ अलग ही मतलब किसी और मतलब होते है, state PCS में exam नहीं नहीं ले सकता, ठीक है, अब उनके question ही ऐसे रहेंगे, वो useless रहेंगे, अब उनके question किसाफ से अगर आप preparation करने लगोगे आपको तो फिर पता नहीं क्या होगा, मतलब वो north से south में चले जाओगे, आपको जाना कहीं है, मतलब पहुंच कहीं जाओगे ऐसे questions को नहीं देखना है, इसके नावा सबसे important, most important चीज हमें आपर discuss करेंगे, कि source क्या है question का source, जो हम लोग question दे रहे हैं, भेज का source तो होगा ना, यह थोड़ी ना कि लक्षिमी कांत और NCRT books बोल दी, उससे मतलब UPSC थोड़ी ना बूचाएगा, UPSC question पूचता है ना, trending topic related to UPSC syllabus, ठीक है, अब यह topic क्या होते है, जैसे आप लोग daily newspaper बढ़ते हो ना, हम लोगों ने कहिए हम भी newspaper बढ़ते है, the Hindu, ठीक है, Indian Express, इसके अलामा PIV तो मेरे सबसे सभी बढ़ते होंगो, जो भी competition के जाएधी कर रहा है, यह तीन sources हैं, इसके अलामा other elements source हो गया, आपके बहुत सारे ऐसे online platform है, जो questions को provide करते हैं, mostly तो वैसे इन ही दोनों में हो जाता है, और PIV में हमारे सारी questions का बार आप हो जाते हैं, फिर भी का ऐसे कभी का बार मैं भी ऐसे mobile में scroll करता हैं, कुछ दिख जाता है, तो मैं उसको भी note down करके रख लेता हूं, यह सारे question अपने self-made है, ठीक है, ऐसा नहीं है, कि हैसे copy paste करके आपको other youtubers की तरह या other channels की तरह बहुता है, तो copy paste करके चापे जा रहा है, चलना आया जाना है, पढ़ाय जाना है, पढ़ाय जाना है, पढ़ाय तो नहीं है, बस वह ऐसे सीदे बोलते जाएंगे, बोलते जाएंगे questions को, ठीक है, ऐसा नहीं है, इसके अलावा मैं आपको कु सब्सक्राइब, लेकर 11 जो है, आपकी most important है, मेरे according, यह आपको, मतलब पढ़ना ही पढ़ना है, ऐसा नहीं कि आप सीदे आओ question attempt करो, और इसके बार आपको लगता है, मैं तो इतने question कर ले, UPSC नहीं हो रहा, कोई फैदा नहीं है, इस साच आप किसी मतलब, और exam की तहरी कर आपको, subject सारे पढ़ने है, depth, मेरा कहने का मतलब depth से यह है, कि knowledge जैसे na, elimination में आपको काम आएगा, ठीक है, मैं इसको लिपता ही, new one नहीं लोगा, अभी आप लोग eliminate ही करते हैं, सारे answer को, मैं बता देता हूं theoretically, elimination जैसे हम ना, तीन option पता है, एक में confusion है, दो option हमें पता है, कि इन दो में से एक होगा, confuse हो रहा है, तो उसको eliminate करने में बढ़ी आसानी पड़ती है, ठीक है, इसलिए हम लोग elimination method, अगर हमें depth knowledge हो कि किसी topic कि किसी चीज से related, भाई, दो option, तो यह तो होई नहीं सकते, यह तो होई नहीं सकते, वो कब बोल सकते हो, जब आपने subject से related, कुछ कुछ पढ़ राखोगा, तब ही तो बोल सकते हो, नहीं ऐसा थो नहीं बोलनोगे, इसके लामा, लक्षमी कान ते लिए भगवत गीता है, उसको तो पढ़ना ही, उसको बची नहीं सकते, कुरान, भगवत गीता, आप कह सकते हो, ग्रंत, कुछ भी कहलो Bible, जो मरजी कहलो, व हो है, ठीक है, वो आपको लक्षमी कान पढ़ना पड़ेगा, इसके रामा, हमारे YouTube चैनल पे बहुत सारे एजुकेटर्स अल्रेडी, मतलब अलग-अलग सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं, तो मैं recommend करूँगा, कि आप पहले तो self reading करो, और in case अगर आपको नई सामिमा रहा है, तो आप उनके YouTube चैनल भी, मतलब YouTube वीडियो भी देख सकते हो, ठीक है, वो वीडियो आप देखोगे और topic को पढ़ो कि बहुत ईजली सामिमें आ जाएगा, मैं के वले हाप पे question wise हम लोग cover up करने की कोसिश करनेंगे, but don't worry, मैं question बोलूँगो तो ऐसा नहीं कि इसका answer B है, ब मैं मन्त तो आपको बताऊंगा ही बताऊंगा, कि इस year के इस मन्त में की question जो है trending पे रहा था, ये topic जो है trending पे रहा था, ये हो गया, इसके लावा मतलब सबसे important जो है na most of the important, मैं इधर लिख देता हूँ, इस topic इस slide के बारे में आपको explain करूँगा, ये भी आपकी benefit के लिए, सबसे पहले आपना जब भी एगर इस question को करना चाहते हैं, तो दो A4 page जो है आपने पास रख लो, क्योंकि मैं कुछ articles ये, कुछ topic बताऊंगा, जो आपको वापस से revision करना है, इस question को खतम होने के बाद, दूसरा, मेरे पूरे lecture में कोई lecture number नहीं मिलेगा आपको, ठीक है, उसके पीछे भी region है, इसलिए कोई lecture number नहीं होगा, इसके अलावा कुछ मैं book list बोलना हूँ, जो आपको मेरे साफ से read करनी चाहिए, अब भी जो हमारा subject चलना है, quality के लिए, n-c-e-r-t, 11, and बहुत पतली-पतली है, at least 3-to-5 reading required है, दो के बाद आप उसको एक summary या guest, जो भी बोलना चाहोँ, आप बोल के उसे मतलब बना सकते हो, ठीक है, लक्षमे कांत, at least 2-3 बार आप पढ़ लो, ठीक है, इसके बाद भी ऐसा नहीं कि 2-3 बार पढ़ के बस हो गया, at least exam तक आते आते हैं, हमें कम से कम 5-6 reading चाहिए होता है, तो से साफ साफ देख लो, इसके अलावा, हमारी YouTube चैनल पे, वीडियोज दली हुई है, subject wise, अगर किसी topic पे आप confused होते हो, आप उन वीडियोज को भी देख सकते हो, ठीक है, अगर आपके पास time है तो, ठीक है, बट ऐसा नहीं है, देखो, to be very frank, मैं भी कभी कबार किसी video मतलब किसी topic पर फचता हूँ, अनलाइन सोर्स सबसे बेस्ट है, और हमारी चैनल पे जो भी एजुकेटर है, mostly वो आप तरीके से कैसे पर त्रस्टेड है, जैसे कि कई बार आपने देखा होगा, आप टेलिग्राम पे पहुँच जाओगे, किसी एजुकेटर की video डालोगे, ठीक है, जी बही उसका, नल कोर्स या फिर हैड कोर्स, ठीक है, एक्स, वाई, जैड, एक्जामपल लिए चलो, सब ने देखा हुआ, होगा, आन अकैड़िमी के हम अमान लोग कोई एक फेमेस टीचर होगा, ठीक है, सिंपल ले ले लेते हैं, अनल सर, ठीक है, एक्नॉमिका, हम लोग जाएंगे, उनकी video निकालने की गोसिस करेंगे, उस तुच्चे वच्चे टाइप के लोग होंगे, जो 30 वीडियो में डाले रहें हैं वो, उससे लॉस आपका बहुत जादा होता है, ठीक है, क्योंकि फर एक्जंपल जैसे एकनॉमी से 10 कोश्चन आने हैं, देखो हम यूमन विंक्स के में बड़ी मतलब बेकार चीज है, हमारे साथ ना अन होनी बहुत होती है, सारे डिमेरिट्स में जो मतलब बैड लग ह होता है, यह समझ लो हमारे साथ होई जाता है, आपने न सौ पेज पढ़ा है, कोई गैरंटी नहीं है कि उसमें से 8 कोश्चन आ जाए, लेकिन आपने 10-20 पेज छोड़े हैं, पूरी गैरंटी है कि 10 कोश्चन उसमें से ही आ जाए, इसलिए मैं कहता हूँ, प्रॉपर आप आप लोग यूपस्ट की तरीक हरो, हाँ अगर किसी को बहुत जादा फाइनेंशल नीड है, किसी का फैसे नहीं है कुछ नहीं है, भाई करनी सकता, तो आप कोई ना कोई एंजियोर, या फिर आप लोग बताईए, हो सकता है, कोई ना कोई बहुत लोग होते हैं, ऐसे हैं बट ऑथेंटिक सोर्स से पढ़िए, ऐसा नहीं कहीं से कॉपी वीडियो मिल गई है, और उठाके लगे पढ़ने, लगे पढ़ने, आकरीम पता चलना भाई, खटी गया, तो अब अभी अनकेडिमी जॉइन करिए, ठीक है, वहाँ पे प्लस कोर्स भी हैं, जो कि बहुत है, इसके अवलावा पॉलिटी आपको, एसर और असर बढ़ाएंगे, इसे बहुत सारे फेमस टीचर है, जिन से ना कभी ड्रीम होता सा, लोग को कि हम पढ़ सकें, तो वो अनकेडिमी आपको दे रहा है, अच्छा, अनकेडिमी का कोई भी कोर्स लोगे न, फॉर जांबल, एक्स प्राइस है, आप इस कूपन कोड को अपलाई करो, तो एक्स माइनस, टैन परसेंट हो जाएगा वो, तो दस परसेंट आपको जो है, एडिशनल डिसकाउंट्स, सिर्फ हमारे चैनल की वाज़े से मिलेगा, वो भी यह स्टेडी आईएस, आपको कूपन कोड ठीक है, यह आपको पहला कोश्चन है, in India, election commission is responsible for conducting election in India, consider the following statement about election commission of India, अच्छे कभी भी ऐसा कुछ statement wise question आए ना, हमेंसा उसको solve करने का ना, एक बहुत ही basic fund ना है, मतलब जैसे न, समझ लो इसे, अब जैसे आप UPSC की त्यारी कर रहे हो, ठीक है, चुलो, अपने mains, mains छोड़ो, अब UPSC की त्यारी कर रहे हो, किसलिए, IS बनना, IS कैसे बना होगे, UPSC का form भर होगे, exam दोगे, interview दोगे, ठीक है, फिर जाके आपका joining letter आएगा, फिर जाके आपला बासमा पहुच होगे न, ठीक है, तो सबसे पहला यहां पर काम क्या कि आपन सब्सक्राइब कर लोग, यह correct है, या incorrect, कई बार क्यों होता है, यहां पर न, question पूछ रहा होगा, incorrect, और भाई, correct की तरह पढ़ोगे, यह तो सही है, यह वाला सही है, यह वाला सही है, और जोग्याम दर महां बैठा होगा, वह भी option को इसी तरीके से सेट करता है, कि आपका जोगे ला, गलती उत्तर देगा हो, तो ऐसा नहीं करना ठीक है, तो इसके लाब हम पढ़ेंगे दो स्टेट्मेंट, इट हैस दा पावर तो रेजिस्टर और डी रेजिस्टर दा पॉलिटिकल पार्टी इन इंडिया, ठीक है, इट है, इट हैस लांच, इट हैस लांच सिस्टम, विच अफ दो फॉल्लिविंग ये फिर अबब स्टेट्मेंट इस करेक्ट, ठीक है अबब भी रहेगा, फॉल्लिविंग में तो कोई स्टेट्मेंट है नहीं, तो इसमें बताया हुए, औप्सन है आपका वन अल्ली, औप्सन भी है, टू अप्सन ची है, बोथ इलेक्शन कमेशन ऑफ इंडिया के पास कोई पावत नहीं है, डी रेइस्टर करने का किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को, ठीक है, तो ये हमारा उप्सन हो गया, गलत, अब बलत हो गया अब अलिमिनेशन सिखाता हूँ, कैसे होगा, हमारा उप्सन ए, खतम हो गया, उप्सन ट्रैकिंग मैनेजमेंट सिस्टम होना, बहुत कॉमन सी चीज़ होगा, आपने स्पीड पोस्ट भी करते हो ना, आपको ना, एक कोड मिलता है, उस कोड को आप तब भी डालोगे ना, ठीक है, आपको सारी डीटेल मिल जाएगा, आपको पोस्ट कहां बहुचा है, कॉन से व और वॉके में यह उप्सन है, हम आप्सन बी को टिक करेंगे, ठीक है, या हमारा आंसर सही है, और यह इसका सोर्स है, डेली हम हैंड आउट से मेरा मतलब है कि मैं ओन्लाइन सोर्स को अपने इसल नहीं कर सकता, तो बहुत सारी ओन्लाइन सोर्स हैं, वहां से यह कोश्टन को लिया गया है, ठीक है, मैंने गोला ना, मोवाइल को स्क्रॉल करते रहते हैं, तो election commission of India, ठीक है, has launched political parties registration tracking management system to easier registration of political parties, the applicant will be able to track his or her application and will get the status अपडेट थू SMS and email and can also track it through ECI Portal at यह उनका Portal है HTTPS ठीके, secured को सोगरता है और HTTP non-secured को सोगरता है PPRTMS.ECI.GUV.IN in real time ठीक है ठीक है, the applicant is required to provide contact, mobile number and email address of the party applicant in his application if he or she wishes to track the progress of application, political parties, ठीक है Registration of political parties, the registration of political parties is governed by provision of section 29A White paper जो मैंने बोला साथ दोना, आस तो नहीं होगा पिर भी चलो, निकालो कहीं से और इसको लिख लो, इसको आपको पढ़ना है, of the representation of pupil act 1951 इसको भी पढ़ना है ठीक है, election commission of India has no power to cancel the registration of the political party यह मुद्दा मारे supreme court में भी बहुत जगा गया था जब सायद election हो रहा था, कहां का हो रहा था, controversial था, नाम नहीं लूँगा, वह आपको comment कर सकते हो, चाहो तो यह quality, election and representation of pupil act जो है आपका topic है, election system in India जो है आपका सब topic है, January 2020 में बहुत trending में रहा है यह question question, question नहीं trending में रहा है, topic रहा है तो हम लोग ने इसके question बनाया हुआ है, इसके रहा है, question number two, consider the following statement about electoral, electoral bond, ठीक है, यह चीज़ चलो इसके बार में बता जाता हूँ, यह multiple of thousand में आता है, ठीक है, हजार के multiple में बिलता है, bank का नाम तो नहीं बता सकता है, क्यों already इसमें option में है, ठीक है, it will carry interest, ठीक है, same as rapport rate, ठीक है, आच्छा, यह statement वाला question है, हम इसा सीधे नीचे आगे ना, इसको mark कर लो, correct पूछ रहा है, incorrect पूछ रहा है, correct पूछ रहा है, आपर भी, these bonds are available only by Reserve Bank of India, या, government security थोड़ी नहीं है, जो Reserve Bank of India देगा, खर चलो, अभी बाद में इसके आगे, डिसकस करेंगी, registered political parties secured not less than 1% of the votes hold in last election are eligible to receive electoral bonds, ठीक है, select the correct answer from the code given below, देख हो जी, it will carry interest rate तो बिल्कुल गलत है, ठीक है, यह zero interest rate प्रोवाइट करता है, ठीक है, simple banking system से इसको जोड़ा गया है, anonymous in nature होता है, वो इसलिए कई बार ऐसा होता है, हफ्ता मांगने वाले, चंदा मांगने वाले आते हैं, बाद में वो फिर जो businessmen को threat करते हैं, पुर्फान करते हैं, ठीक है, बहुत सारे लोग ऐसा होता है, आप लोगो ने cases देखे होंगे, पर चकते हैं, इसमें वो simple गोलने में ने X amount जो है, डोनेट किया है, अब डाल दो हमारे balance sheet में, company की balance sheet में, नाम उनको बताने की ज़रूत नहीं है, ठीक है, और these bonds are only sold by Reserve Bank of India, ये भी ऐसा भी नहीं है, ये सिर्फ SBI की branches में ही available है, registered political parties secure not less than 1% of the votes polled in the last election are eligible to receive electoral bond, यास, यासा है, तो इसी सबसे हमारा statement 3 correct होता है, मेरे according, चलते हैं explanation की दराब, explanation भी यही बोलता है, ठीक है, sources, वही मैंने आप कुछों बोला, ठीक है, issue, electoral bond, key feature देख लेंगे series का, although called bond will not carry any interest rate, क्या होता है, कई लोग ना bond देखेंगे, अब उन्हें लगेगा भाई, ये तो interest rate देगा ही देगा, ठीक है, क्योंकि bonds में लोग निवेश करते हैं, ठीक है, government bond, बहुत सारी चीज़ होती है, ठीक है, तो ऐसा मतलब आपको, मतलब confuse नहीं होना है, it will not carry the name of pay, जो मैंने बुला, anonymous रहेगा, पता नहीं लगेगा किस ने दिया, या फिर आपके CEO को भी नहीं पता रहेगा, बस आपको डालना है कि भाई, मैंने ये bond के थुरू किसी पार्टी को donation दिया है, only sold by SBI, ठीक है, eligible कौन है, citizen of India or entities incorporated or established in India, register political party secure not less than 1% of the valid gold in last election are eligible to receive, ठीक है, और ये आपका subject है, topic, sub-topic, ये भी January 2020 में, मतलब topic trending पे रहा था, इसके बाद question no.3 देखेंगे, with reference to electoral bond, consider the following statements, on buying this bond, one can get interest up to 60% of the total value of electoral bond, तो मैंने पहले statement में बता दिया है, ये यहीं से गलत हो जायाएगा, these bonds are available for purchase for a period of 10 days in some particular months only, वैसे तो मेरे साथ से ये सही है, बट इसके बारे में भी मैं deep आपको बहुत अर्ची और भी बताऊँगा, a political party should have to secure at least 1% of votes polled in most recent loks of our state election in order to eligible for receiving electoral bond, ठीक है, अभी statement wise question है, तो सबसे पहले हैं आप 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 देखो, correct correct पूछ रहा है, या incorrect पूछ रहा है, लेगो, पहला option गलत हो गया, जहाँ-जहाँ पहला है, सीजन remove कर दो, हमारे पास option C ही बचता, इसके लाव बचता ही नहीं है, ठीक है, बट चलो, इसके बारे में discuss तो गल लेते हैं, ऐसा लगेगा, सर भी तुक्ता ही वालना सिखा रहे है, यह सही है, और कुछ-कुछ महीने में मिलता है, about 4 months है, वो मैं अभी explanation में आपको बताऊंगा, multiple of thousand होता है, zero interest rate होता है, और यह point भी सही है, लास्ट लोग सबा में 1% valid votes आपको मिले होने चाहिए, तभी आप इसके लिए फिर election commission आपको account number देगा, उसी account number से आप उन bonds को redeem कर सकते हूं, ठीक है, हमारा option C correct है, सोसेल है देली हर दो, same way, what are the electoral bond, electoral bonds are bearer instrument in nature of promissory note, ठीक है, and interest free banking instrument, in interest free, ठीक है, ठीक है, these can be redeemed only through the registered account of political parties in prescribed timeframe, ठीक है, यह अचिस दस बिए वाला बोला, एलेक्टरोल बॉंड्स कैन बी परस्टेज्ट फॉर एनी वैल्यों मुल्टिपल उफ रॉपीज थाउसन थाउसन वन लैक एंड वन करोन फॉर एनी ऑफ दे स्पेसिफिक ब्रांचेस ऑफ दे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यह नहीं कि आप गाउं में ब्रांच है तो वहां पहुंच गया भी यह मुझे एलेक्टोरल बांच दे दो नहीं देंगे क्या पता मुह पे अब लेवल है नहीं है पहले वो पता कर लेना ठीक है एवरी पार्टी डैट इस रेइस्टर अंडर सेक्शन 29-a इसके बाले मैं आपको पढ़ना भी है मैंने लिखवाया है हाँ सबहा और स्टेट इलेक्शन विल बी अलोटेड वेरिफाइड अकाउंट बाई एसी आई इलेक्टोरल बोंड ट्रांजेक्शन कैन बी मेड औले वाय इस अचांट इस Will Not Carry Any Interest Interest Free Bond ठीक है ओलूटी इलेक्शन एंड रे परिजेंटेशन अफ्टोफ पालग्ट टॉपिक है सब्ल्पिक है आपका जैन्वरी मैं ही इसके लावा हम चलेंगे question number 4 की तरव which of the following tasks are not performed by election commission of India इनले से क्या काम election commission of India नहीं करता है यह question मैंने इसलिए दिया है दिखो UPC के अलामा आप लोग बहुत सारे state public service commission के भी ट्यारी कर रहे होंगे उसमें सब्सक्राइब चुच्चे मुच्चे भी होंगे जिसमें examiner जो है अपनी सेखी मारने के लिए question पूछ सकता है तो इसलिए आपको दिया हुआ है यह preparation and updation of electoral role recognition of political parties ठीक है conducts of election to parliament, state legislature and local bodies determination of timing of election and preparation of election and schedule ठीक है अब जैसे statement wise question है आपको statement based question दिया हुआ है समझे ने आप लोग आप लोग को क्या देखना है इसमें सबसे पहले आपको यहां पर देखना है कि यह आपसे correct पूछ रहा है या incorrect पूछ रहा है यह सबसे important है जो आपको देखना ही देखना है ठीक है यह कामना ECI का नहीं होता है और इसके अलावा आप लोग कह रहे होंगे कि भाई यह recognition of political parties सिंबल देता है वो उनके performance पे based होता है ठीक है इस हिसाब से हमारा यह भी नहीं रहेगा इसके अलावा conduct of election to the parliament state local bodies में नहीं करता है ठीक है determination of timing of election and preparation of election schedule ठीक है नहीं, local bodies में भी करता है state election commission I'm sorry यह करता है determination of timing of election and preparation of election schedule ठीक है यह भी करता है आपका अब चलते हैं हम option की तरफ, option one हमारे पास नहीं है, तो ये option और ये option हट गए हमारे, conduct of election to the parliament, state और ये ये भी है हमारे option में, अब बात चलती है, two and three में से कौन सा correct होगा, ये दोनों correct होगे, तो recognition of political parties ये काम हवार election commission of India का नहीं है, performance बेस होता है, आप 50% तो आपको state parties का, मतलब वो मिलेगा, इसके लाव of political parties के symbols, government of election commission of India देता है, बट personally ऐसे किसी को recognize नहीं करता है, ये आपके performance पर होता है, इससाब से ये option हवारा हट जाएगा, option D आपका correct है, sources, same वही online source है, election of local parties is conducted by state election commission, the election commission of India has a wide range of function, it supervise the preparation of up-to-date voter list, जो आपको voter list होता होता है, उसको up-to-date रखना, election commission of India का काम वोता है, it makes every effort to ensure that the voter list is free of error like non-existence of name of registered voter or existence of names of those non-eligible or non-existent, it also determines the timing of election and prepares the election schedule, the election schedule includes the notification of election date from which nomination can be filled, last date of, for filling nomination, last date of scrutiny, इस्क्रोट्मी क्या होता है, जैसे form में कोई गलती तो नहीं है, या कुछ candidate जिसका form गलत हो, या फिर हड़े दाता उसका ना, इसलिए लोग अपने family members का भी डालके रखते हैं, यह मतलब technical है, ऐसा नहीं कि UPC कि स्लिवर स्क्राप से पूछे ना, जर्रली बता रहा हूँ, दो-दो form बरते हैं, वैसे जर्रली जो भी candidate होते है, last date of withdrawal, काई बार, लोग, मतलब, डिसाइड करते हैं, किसी वाजासे कि वह हम election नहीं लडेंगे, तो अपना application वापस भी ले सकते हैं, date of falling and date of counting, and declaration of result, during this entire process, the election commission has the power to take decision to ensure free and fair poll, it can also postpone or cancel the election in entire country or a specific state or constituency on the ground that the atmosphere is busy at it and therefore a free election may be possible. 8 seconds 9. The commission also implement a model code of conduct for parties and candidates, it can order a report in a specific constituency, 10. It can also order a recounting of votes when it feels that the counting process has not been fully fair and just. 10. The election commission accords recognition of political parties and allowed symbols to each of them, 10. It's made point miss, जो आपका recognition होगा ना based on performance होता है, इसका eligible criteria यह है, ठीक है, डारेक्टली आपका सब्जेक्ट है, टौपिक, सब्टॉपिक, फरवरी 2020-0, 20 भी बहुत ट्रेंडिंग में रहा है टोपिक तो आज हम लोग टूटल नमबर आफ कोस्टेंज जो है फाइव लेंगे कल से अराउंड हम लोग 25 या 30 कोस्टेंज डेली कवर अप करने को सुछ करेंगे डेली से मेरा कहने का मतलब यह है ड्यूट सम् पार्सनल रिजन ऐसा भी हो सकता है कि एक दो दिन कुछ प्रॉलम रहे तो मैं डेली के डेली कोस्टेंज ना ले सब हूँ बट यह प्रॉमिस है कि कोस्टेंज आपको मिलते रहेंगे और हो सकेगा तो हम नेक्स जितने भी सेसन होंगे उनको लाइप करने की कोसिस करेंगे अजेस्ट इंट्रोड़क्शन था इसलिए थोड़ा था नमबर आफ पॉस्टेंज जो है हम कम लेंगे कंसिडर दो फॉलिविंग स्टेट्मेंट रिगार्डिंग क्रिमनाइल क्रिमनलाइजेशन ऑफ पॉल्टिक्स ठीक है अब ऐसा अजे स्टेट्मेंट है न सीधे यहां पर नीचे आओ करेक्ट पूछ अच्छा ठीक है इसके बाद फिर जाके ना स्टेट्मेंट पढ़ो यह अपने वसूल बना लो कि यह आपको करना है ठीक है स्टेट्मेंट 1 पढ़ेंगे रिपर्जेंटेशन ऑफ पूपल अक्ट बार्ड कंडिडेट वार कनिवेक्टेट इन क्रिमनल केसे पर मोर थन थ्री यह इन लेली थॉमस केस सुप्रीम कोर्ट ओर्डर्ड दर इमेडियेट टर्मिनेशन ऑफ मेंबर्सिप अफ लोक्सवा ल अब यार देखो सिंपल चीज है रेप्रेजेंटेशन ऑफ प्यूपल एक्ट में ऐसा कुछ मेंशन है नहीं तो इसमें बहुत ज़्यादा कन्फूजों नहीं जुरत नहीं है यह तो सुपर है तो ऐसे देश में रह रह रहे हो जिसमें जूदेश तरी बहुत मजबूत है वो टाइम जो है ऐसे जज्जमेंट के बेस पे या फिर ऐसे ऐसे चीज़ है स्वोर मोटर पर महीं लिया आसकर लेकिन चीजों को जो है जो दूरूस्त करती रहती है यह स्टेट्मेंट आपका सही है इस हिसाब से हमारा जो होगा बी करेक्ट आप सरोगा ठीक है सुप्रीम कोट आप इंडिया इन इस जज्जमेंट देट 10th of July 2013 विल दिपोसिंग लिली तोमस व्स उनियन अफ इंडिया अलोग परिहर प्रहारी व्स उनियन अफ इंडिया रोल डड आप लुल जी मेंबर अ मेंबर अवस खेंति स्बायति सीजमेंबर बनदियर लो इंग देट खानित इस ते हम इंडिया ओ ओनिया तो is in contrast to earlier position wherein convicted member held on their seat until they exhausted all judicial remedy in lower state and supreme court of india further section 8 sub clause 4 ये भी पढ़ देना of the representation of pupil act ये तो अल्रेदी pupil act पढ़ोगे ना 1951 उसी में मिल जाएगा आपको फिर भी पढ़ लेना नहीं हो पर नहीं कहां से सोस निकल के पढ़ोगे आपनो विच गूगल कर लेना विच अलाओ एलेक्टेड रेप्रेजेंटेटिटिव थी मुंस तो अपील येर कन्विक्शन वाज टेक्लियर अनकॉंस्टिटूशनल उसको चीज़े मां हाइलाइट कर रहा हूं बाइद बैंच आप जस्टिस एके फटनायक एंड जस्टिस एस जे मुखो फद्ध हैं ये टॉपिक है ये डेट है तो कैसी लगी आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना बुरी लगी हो तो आप डिस्लाइक भी कर सकते हो साथी साथ मुझे कमेंट में बताना भी आपको क्या बुरा लगा है ताकि हम लोग अपने आपने इंप्रूब कर सकें और झाल